नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड विश्वविद्यालय से अगर आप BEd 1st year में हैं या फिर BEd 2nd year में हैं तो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। जैसा कि आपको पता ही है कि आज 30 जून है और 30 जून के आपसे आपके examination form BEd 1st year second year के दोनों के स्टार्ट हैं, तो वो अब अप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं। कैसे आपको अपना फॉर्म फिल करना है इस वीडियो में मैं पूरा बताने वाला हूँ, पूरी डिटेल में स्टेप बाय स्टेप आपको अपना फॉर्म अपने आप कैसे फिल आप कर सकते हैं इस पूरी वीडियो में हम बात करेंगे। ठीक है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको अपना फॉर्म अपने आप ही भरना है। मैंने पहले ही बताया है, क्योंकि जो कॉलेज वाले होते हैं वो थोड़ा धांधली करते हैं। कॉलेज वाले क्या करते हैं, अगर आपका एडमिशन स्कॉलरशिप पे हुआ है और बाई चांस आपकी स्कॉलरशिप सरकार की तरफ से नहीं आई है अभी तक, तो कॉलेज वाले क्या करेंगे, आपका फॉर्म अपने आप भरेंगे और लास्ट में आपका आपका एडमिट कार्ड रोक सकते हैं। आपका एडमिट कार्ड वो रोक सकते हैं, क्योंकि जब वो आप, आपका फॉर्म खुद से भरेंगे तो आपका एग्जामिनेशन फॉर्म नंबर भी उनके पास ही होगा, जिससे कि लास्ट में आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड भी नहीं होगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, अपना एडमिट कार्ड आप अच्छे से अपने पास पा सकें तो इसलिए आप, आपको अपना फॉर्म अपने आप भरना पड़ेगा। ठीक है, तो आप इजीली भर सकते हैं। इस वीडियो में बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बात करूंगा कि आपको अपना फॉर्म कैसे भरना है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए और सारी वीडियो आप इजीली एक्सेस कर पाए, कोई भी वीडियो आपसे नहीं छूटनी चाहिए। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कैसे आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल के पेज पर जाना है। ठीक है, गूगल का पेज ओपन करना है ऐसे ही, और यहाँ पर आपको सर्च करना है। आप सर्च करेंगे, सबसे पहले आप देख सकते हैं जो आप सर्च करेंगे, आप सर्च करेंगे mjpru, ठीक है, यानी कि Mahatma Jyotiba Phule Rohilkhand university, mjpru आप सर्च करेंगे और यहाँ पर एंटर पर प्रेस, प्रेस कर देंगे, है ना। mjpru type करने के बाद आप एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद जैसे ही आपके पास जो न्यू पेज होगा वो कुछ ऐसा होगा। ठीक है, न्यू पेज जो आपके सामने ओपन होगा वो कुछ ऐसा होगा, आप देख सकते हैं। तो आपको सबसे पहले जो क्लिक करना है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है mjpru.ac.in पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज जो आपके सामने ओपन होगा वो कुछ ऐसा होगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पेज जो आपके सामने ओपन होगा वो ऑफिशियल वेबसाइट का पेज होगा। तो ये पॉपअप आपके सामने ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको यहाँ से आपको प्यार से कट कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप इसको प्यार से यहाँ पर यहाँ से कट कर देंगे तो आपके सामने जो स्क्रीन होगी वो थोड़ी क्लियर दिखाई देने लगेगी। ठीक है, स्क्रीन आपके सामने बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है एग्जामिनेशन। ठीक है, एग्जामिनेशन यहाँ पर लिखा है, एग्जामिनेशन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एग्जामिनेशन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये छोटी सी लिस्ट ओपन हो जाएगी। ठीक है, ये छोटी सी लिस्ट ओपन होने के बाद आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन यहाँ पर लिखा है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। पहले ही ऑप्शन पर ऑनलाइन एग्जामिनेशन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने जो नेक्स्ट पेज ओपन होगा वो ऐसा होगा कुछ, आप देख सकते हैं कि बहुत सारे सर्कल आपको दिखाई देने लगेंगे जो कि आपके नेक्स्ट पेज में होंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आने के बाद सेकंड वाले सर्कल पर आपको क्लिक करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है main ex private single subject special permission login, तो यहाँ पर सेकंड वाले पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज पर ये आपको ले जाएगा, वो कुछ आपको ऐसा दिखने लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट पेज जो आपको शो होगा वो कुछ ऐसा होगा। यहाँ पर आने के बाद बहुत ज़रूरी बात दोनों बच्चों को समझनी है, BEd 1st ईयर के भी सेकंड ईयर के भी, ठीक है। BEd सेकंड, अगर आप BEd 2nd ईयर के स्टूडेंट हैं, ठीक है, अगर आप BEd 2nd ईयर के स्टूडेंट हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पर, रजिस्ट्रेशन नंबर में क्या फिल करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर में आपको फिल करना है आपका BEd 1st ईयर वाला रोल नंबर, ठीक है। BEd 1st ईयर वाला रोल नंबर आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर में फिल करना है, किसको, BEd 2nd ईयर वाले बच्चे को, ठीक है। और नीचे वाले में यहाँ पर आपको अपनी मम्मी का नाम, यानी कि यहाँ पर आपको अपनी माता का नाम फिल कर देना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है, आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा बड़े ईजिली, BEd 2nd ईयर वाला बच्चा, ठीक है। फर्स्ट BEd फर्स्ट, अगर आप BEd 1st ईयर के बच्चे हैं तो आपको क्या करना है, ठीक है। अगर आप BEd 1st ईयर के बच्चे हैं तो आपको क्या करना है, आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है वो आपको BEd entrance exam वाला डालना है, ठीक है। BEd entrance exam वाला आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और यहाँ पर अपनी माता का नाम डालना है और लॉगिन कर देना है। अब ये एंट्रेंस वाला जो रजिस्ट्रेशन नंबर है ये आपको कहाँ मिलेगा, ये आपको आपके मेल में मिल जाएगा, ठीक है। ये आपको आपकी जीमेल में पड़ा होगा, वहाँ पे मिल जाएगा, वहाँ से देखेगा और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देगा BEd एंट्रेंस वाला और अपनी मम्मी का नाम और लॉगिन कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका भी ओपन हो जाएगा बड़े इजीली। और सेकंड ईयर वालों को क्या करना है, सेकंड ईयर वालों को अपना BEd 1st ईयर का जो आपका रिजल्ट आया था प्रमोट वाला, वहाँ से रोल नंबर देखना है, यहाँ पर डालना है और अपने मम्मी का नाम या फादर का नाम कोई भी और लॉगिन कर देना है, ठीक है। आपका भी फॉर्म बड़े इजीली ओपन हो जाएगा। फॉर्म ओपन होने के बाद जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक कर देंगे, लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा जो कि कुछ ऐसा दिखने लगेगा, ठीक है। सबसे पहले जो बात आती है वो आती है कैंडिडेट पर्सनल डिटेल की, ठीक है। कैंडिडेट पर्सनल डिटेल की बात करते हैं हम, जूम कर लेते हैं। कैंडिडेट पर्सनल डिटेल में आपको सबसे पहले चेक करना है अगर आप BEd 2nd ईयर के हैं, ठीक है। अगर आप BEd 2nd ईयर के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर आपका नाम आपको शो होगा अपने आप, ठीक है। यहाँ पर आपका नाम आपको शो होने लगेगा अपने आप ही। फादर का नेम अपने आप शो होगा, चेक कर लेना है स्पेलिंग वगैरह ठीक हो। मदर का नाम भी अपने आप आपको शो होने लगेगा, चेक कर लेना है स्पेलिंग वगैरह ठीक हो, ठीक है। अगर आप BEd 1st ईयर के हैं तो आपको कुछ शो नहीं होगा क्योंकि आप पहली बार फॉर्म भरेंगे। अगर आप BEd 1st ईयर के हैं तो आप पहली बार फॉर्म भरेंगे तो आपको कैंडिडेट नेम में अपना नाम डालना है, फादर नेम डालना है और मदर नेम डालना है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, ठीक है, अगर आपने नहीं डाला है। देखो बच्चे की डिटेल मैंने छिपा दी है क्योंकि मैं पूरी डिटेल आपको नहीं दिखा सकता, है ना। फादर नेम आपको चेक कर लेना है, mother name, Aadhaar card number आपको डालना है। माइनॉरिटी हिंदी, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी आप हैं वो आपको यहाँ पर डालना है। स्टूडेंट कैटेगरी में भी आपको फिल कर देना है और सब कैटेगरी जो भी आप हैं वो भी आपको फिल कर देना है। रीजन में भी आपको सब कुछ फिल कर देना है। जेंडर में आप मेल हैं, फीमेल हैं या ट्रांसजेंडर हैं, जो भी हैं वो आपको फिल कर देना है, ठीक है। डोमिसाइल आपके पास है या नहीं है, येस और नो, वो फिल कर देना है। डेट ऑफ बर्थ की अगर बात की जाए, डेट ऑफ बर्थ में आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। हैंडीकैप्ड अगर आप हैं तो आपको इस कॉलम पर छोटे से पर क्लिक कर देना है, अगर आप हैंडीकैप्ड हैं। अगर नहीं है तो इसको ऐसे ही छोड़ देना है। नेशनैलिटी में इंडियन है तो इंडियन पर क्लिक करना है, अदर है तो अलग अदर पर क्लिक करना है, ठीक है। तो ये थी कैंडिडेट की पर्सनल डिटेल। आगे बात करते हैं नेक्स्ट डिटेल की। नेक्स्ट डिटेल जो आपकी होगी वो होगी candidate exam detail. Candidate exam detail की आपकी बात होगी यहाँ पर।
तो अगर आप सेकेंड ईयर में है तो यहाँ पर आपका अपने आप आएगा, ठीक है, कि यूजी आएगा और रेगुलर आप है तो ये आएगा बीएड ईयरली है आपका, ठीक है, ये भी आपका यहाँ पर अपने आप फिल होगा और करंट सेशन भी आपका अपने आप यहाँ पर फिल होगा, ठीक है। और फर्स्ट ईयर वालों को ये सब कुछ अपना फिल करना है। मीडियम में, मीडियम की अगर मैं बात करूँ, मीडियम में आपको किस मीडियम में पेपर देना है, हिंदी मीडियम में आप पेपर देना चाहते हैं या फिर आप इंग्लिश मीडियम में पेपर देना चाहते हैं, यहाँ से सिलेक्ट करके वो आपको फिल करना है, ठीक है। यहाँ पर आपका कॉलेज नेम आपको शो होने लगेगा, ठीक है, कॉलेज नेम शो होने लगेगा तो वो भी यहाँ पर फिल कर लीजिएगा, ठीक है। और जो बच्चा फर्स्ट ईयर का होगा उसको ये सब अपना डालना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट से बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट डिटेल जो आपकी होगी, नेक्स्ट डिटेल जो आपकी रहने वाली है detail of last qualification examination pass, ठीक है, यानी कि लास्ट मतलब अभी से लास्ट मतलब पिछली आपकी क्वालिफिकेशन कौन सी है रिसेंट वाली, वो आपको यहाँ पर फिल करने पड़ेगा, ठीक है। बीएड फर्स्ट ईयर वाला जो बच्चा है, बीएड फर्स्ट ईयर वाला जो बच्चा है वो अपनी ग्रेजुएशन वाली डिटेल यहाँ पर डालेगा, ठीक है। बीएड फर्स्ट ईयर वाला अपनी ग्रेजुएशन वाली डिटेल डालेगा और बीएड सेकंड ईयर वाला बीएड फर्स्ट ईयर वाली डिटेल डालेगा, ठीक है। क्वालिफिकेशन में आपको क्या डालना है, बीएड सेकंड ईयर वालों को बीएड फर्स्ट ईयर और बीएड फर्स्ट ईयर वालों को अपना ग्रेजुएशन वाला, ठीक है। किस बोर्ड यूनिवर्सिटी से कराया वो आपको डालना है, कॉलेज नेम आपको डालना है, पासिंग ईयर आपको यहाँ पर डालना है और प्रमोट। देखो बीएड सेकंड ईयर वाले क्या थे सब बीएड फर्स्ट ईयर में प्रमोट हुए हैं तो यहाँ पर वो यस कर देंगे, ठीक है। आप प्रमोट हुए हैं तो यहाँ पर आप यस कर देंगे, अगर नहीं हुए हैं तो नो कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ पर यहाँ पर आपको रोल नंबर डालना है, मार्क्स जैसे ही आप यस पर क्लिक करेंगे प्रमोट के तो मार्क्स भी आपके बंद हो जाएंगे, ठीक है, ऑब्टेन मार्क्स भी आपके बंद हो जाएंगे और यहाँ पर परसेंटेज भी आपका अपने आप ऑलरेडी बंद हो जाएगा, ठीक है। ये सब आपको कर लेना है। अब ध्यान से सुनिएगा इस इनरोलमेंट की बात है ना, इनरोलमेंट की बात ध्यान से सुनिएगा। इनरोलमेंट बीएड सेकेंड ईयर वालों के पास ऑलरेडी इनरोलमेंट है अब, क्योंकि उनका वो बीएड फर्स्ट ईयर कर चुके हैं, बीएड फर्स्ट ईयर वो कर चुके हैं। बीएड सेकंड ईयर वाले यहाँ पर इस पर क्लिक कर देंगे, बीएड फर्स्ट ईयर वाले यहाँ पर क्लिक कर देंगे क्योंकि उनके पास ऑलरेडी रोहिलखंड का वो है अब इनरोलमेंट। जैसे ही वो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर अपना शो होने लगेगा, ठीक है, या फिर उसको भर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको अब बीएड फर्स्ट ईयर वाला क्या करेगा, लेकिन बीएड फर्स्ट ईयर वाला क्या करना है, बीएड फर्स्ट ईयर वाले ने अगर ग्रेजुएशन रोहिलखंड से ही की है तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेगा, ठीक है, और फिर अपना इनरोलमेंट नंबर भर देगा। लेकिन अगर वो बीएड फर्स्ट ईयर वाला जो रोहिलखंड से बीएड फर्स्ट ईयर में है लेकिन वो अदर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करके आया है, लेकिन वो अदर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करके आया है तो उसके पास तो इनरोलमेंट नंबर नहीं है, है ना, तो वो यहाँ पर नहीं भर सकता, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखेगा। माइग्रेशन यूज, माइग्रेशन वही भरेगा जो अदर यूनिवर्सिटी से हैं, जो अदर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करके आया है और बीएड फर्स्ट ईयर में है, माइग्रेशन के कॉलम पर वही क्लिक करेगा, ठीक है। सेकंड ईयर वालों का इसमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट डिटेल की। नेक्स्ट डिटेल की बात करते हैं candidate identification detail. Candidate identification यहाँ पर डिटेल आपको भरनी है। यहाँ पर आपको टेंथ का आपको रोल नंबर भरना है, आप देख सकते हैं। टेंथ की मार्कशीट का सीरियल नंबर आपको भरना है, सीरियल नंबर उस पर लिखा रहता है, देखिएगा सनद पे या फिर मार्कशीट पर आपका लिखा रहेगा, ठीक है। टेंथ आपने किस ईयर में पास की है यहाँ पर आपको भर देना है, ठीक है। अपडेट पर क्लिक करना है, उसके बाद सब कुछ भरने के बाद और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज जो आपके सामने ओपन होगा वो वो आपका ऐसा होगा, ठीक है। एड्रेस डिटेल, एड्रेस डिटेल वाला आपका पेज ओपन हो जाएगा। बात करते हैं कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस की। कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी कि पत्राचार का पता का विवरण आपको यहाँ पर देना है, अपना एड्रेस आपको फिल करना है, किस स्टेट से आप हैं वो आपको फिल करना है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट आपका है वो आपको फिल करना है, अपनी ईमेल आईडी बिल्कुल अच्छे से फिल करनी है, phone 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 number आपको अपना डालना है, मोबाइल नंबर वगैरह, है ना। फ़ोन नंबर तो नहीं, मतलब अधिकतर नहीं होता है, तो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको गार्जियन का मोबाइल नंबर आपको फिल करना है और अपना पिन कोड आपको डाल देना है, ठीक है। ये आपने कोरस्पॉन्डेंस डिटेल यानी कि पत्राचार के पता की सारी डिटेल आपको भरनी है। इसके बाद अगर यही डिटेल सेम है आपकी परमानेंट एड्रेस, यानी कि आपका कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है, ठीक है, तो आपको सेम पर क्लिक कर देना है। तो जो आपने वो डिटेल भरी थी वो डिटेल अपने आप यहाँ पर फिल हो जाएगी, ठीक है। जो आपने पत्राचार यानी कि कोरस्पॉन्डेंस वाले में भरी थी, अगर आप सेम पर क्लिक कर देंगे तो आप वो अपने आप ऑलरेडी यहाँ पर भर जाएगी। अगर अलग अलग है दोनों एड्रेस तो फिर आपको यहाँ पर क्लिक नहीं करना है, वापस से फिर एड्रेस डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सब फिल करने के बाद आपको सेव पर कर देना है क्लिक और फिर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा जो कि आपका डॉक्यूमेंट का होगा। डॉक्यूमेंट के पेज पे आने के बाद सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको भरना है आपका फ़ोटो आपको लगाना है, ठीक है। फ़ोटो आपको लगाना है, आपका फ़ोटो जो होना चाहिए वो सौ के बी से सौ के बी से ऊपर नहीं होना चाहिए, सौ के बी से ऊपर वो नहीं होना चाहिए, सौ के बी के नीचे नीचे वो आपका होना चाहिए। अपना फ़ोटो अपलोड कर देंगे। यहाँ पर अपलोड योर सिग्नेचर आप कर देंगे, सिग्नेचर भी आपके सौ के बी से नीचे नीचे होने चाहिए। सिग्नेचर अपलोड कर देंगे। यहाँ पर अपलोड हाई स्कूल की मार्कशीट अपलोड कर देंगे यहाँ पर आप अपनी, है ना। और यहाँ पर आप अपनी आप ट्वेल्थ की मार्कशीट आप अपनी अपलोड कर देंगे, ठीक है। और यही सारे डॉक्यूमेंट यही सारे डॉक्यूमेंट आपको अपने फॉर्म के साथ लगाने हैं, अपने प्रिंट आउट के साथ। यही सारे डॉक्यूमेंट आपको अपने यानी कि टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और BEd 1st ईयर का प्रमोट का रिजल्ट, यही सारे आपको अपने फॉर्म के साथ फिल करके अपने कॉलेज में जमा करने हैं। सारी चीज़ भरने के बाद आप सेव पर क्लिक करेंगे। सेव पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये एग्ज़ाम फॉर्म वाली जो कि लास्ट डिटेल है ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैंडिडेट का नाम, अपना नाम फिर से चेक कर लेंगे कि स्पेलिंग वगैरह सही हो, है ना। मदर के नाम की स्पेलिंग वगैरह भी चेक कर लेंगे, फादर के नाम की स्पेलिंग वगैरह भी चेक कर लेंगे और यहाँ पर अपना BEd ईयर भी देख लेंगे, एजुकेशन रेगुलर सब कुछ ऐसा ही, अपने कॉलेज का नाम देख लेंगे, है ना, अपना बीएड BEd का ईयर भी देख लेंगे, ठीक है। ये सब सारी डिटेल आपको चेक कर लेनी है, ठीक है। अब यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आने के बाद आपके सामने ये आता है लिस्ट ऑफ ऑल कोर्सेज, ठीक है। लिस्ट ऑफ ऑल कोर्सेज को हम देखते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। लिस्ट ऑफ ऑल कोर्सेज के आने के बाद तो आप देख सकते हैं ये आपके सारे क्या है, कंपलसरी सब्जेक्ट हैं। ये सभी आपके कंपलसरी सब्जेक्ट हैं, इनको एक बार चेक कर लेना है, ठीक है। इनको एक चेक कर लेना है कि आपके यही सब्जेक्ट हैं सभी के सभी।
Creative and inclusive school, assessment for learning, knowledge language curriculum, field engagement और ये अंडरस्टैंडिंग द सेल्फ, है ना। तो ये सभी आपको अपने चेक कर लेना है, कंपलसरी सब्जेक्ट बिल्कुल यही हैं आपके, तो बिल्कुल सही है, ठीक है। अब बात करते हैं ऑप्शनल सब्जेक्ट की। ऑप्शनल सब्जेक्ट की अगर बात की जाए, ऑप्शनल में आपके सभी ये वाले सब्जेक्ट रहते हैं, ठीक है। इनमें से आपको कोई भी एक लेना है। इन्वायरमेंट लेना चाहते हैं तो इन्वायरमेंट को क्लिक कर देंगे, ठीक है। पीस एजुकेशन लेना चाहते हैं तो इसको क्लिक कर देंगे। गाइडेंस ऑफ काउंसलिंग लेना चाहते हैं तो इसको, हेल्थ एजुकेशन को लेना चाहते हैं तो इसको, स्पेशल एजुकेशन तो कोई सी, जो भी आपको एक लेना है कोई भी ऑप्शनल में, ठीक है, उसको आप क्लिक कर देंगे, है ना। तो क्लिक करने के बाद नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपका आएगा select any two. Select any two आपका आएगा यहाँ पर बीएड। ये देखो, ये BEd 2nd ईयर का बच्चा है तो इसने BEd 1st ईयर में टीचिंग एंड फिजिकल ये ले रखा है ना, टीचिंग ऑफ फिजिकल साइंस, है ना। BEd 1st ईयर में इसने ये सिलेक्ट किया हुआ है तो इसका ये पहले ही सिलेक्ट है, लेकिन एक एनी टू है तो यानी कि एक और सिलेक्ट अभी करना पड़ेगा, एक और सिलेक्ट, क्योंकि ये देखो हम देख सकते हैं कि फिजिकल साइंस का बच्चा है यानी कि मैथ्स का बच्चा है, तो इसको क्या करना है, टीचिंग ऑफ मैथमेटिक्स यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। साइंस वाले बच्चे क्या क्या सेलेक्ट करेंगे, साइंस वाले बच्चे क्या करता है, देखो मैथ्स से है तो मैथ्स, मैथ्स सेलेक्ट करेगा और एक फिजिकल साइंस सेलेक्ट करेगा, ठीक है। बायोलॉजी से है तो बा-, बायोलॉजी सेलेक्ट करेगा और फिजिकल साइंस सेलेक्ट करेगा, ठीक है। साइंस वालों के ये होते हैं, ठीक है। बाकी आप अगर मतलब कॉमर्स से हैं तो कॉमर्स सेलेक्ट कर सकते हैं, हिंदी है तो हिंदी है ना, जो भी आपका होगा, कोई भी इंग्लिश वगैरह, जो भी आपके सोशल साइंस वगैरह, जो भी होम साइंस वगैरह होंगे वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। ये सब सेलेक्ट करने के बाद आपके सारे सब्जेक्ट यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आपकी सारी लिस्ट आ जाएगी जो भी आप पेपर सेलेक्ट करेंगे। ये लिस्ट आपको बिल्कुल अच्छे से मैच कर लेनी है कि मैंने जो सेलेक्ट किया है क्या वो बिल्कुल सही सेलेक्ट किया है, ठीक है। ये सारी चीज़ आप बिल्कुल अच्छे से मैच कर लेंगे कि जो मैंने सेलेक्ट किया है वो बिल्कुल वही पेपर हैं। उसके बाद वेरीफाई पेपर पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप वेरीफाई पेपर पर क्लिक कर देंगे आपका फॉर्म भर जाएगा, ठीक है। आप फिर उसको प्रिंट कर लेंगे, उस फॉर्म को प्रिंट कर लेंगे, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, उस फॉर्म को आप प्रिंट कर लेंगे, ठीक है, प्रिंट कर लेंगे। और उसके साथ आपको क्या क्या लगाना है, उसके साथ आपको फॉर्म के प्रिंट के साथ आपको क्या लगाना है, आपको टेंथ की मार्कशीट लगानी है, ठीक है, ट्वेल्थ की मार्कशीट लगानी है, ठीक है, ग्रेजुएशन फाइनल की मार्कशीट लगानी है, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन के फाइनल का रिजल्ट, है ना, बीएड के प्रमोट का रिजल्ट भी आप लगा सकते हैं इसमें, ठीक है, और अपने आधार कार्ड, है ना, आधार कार्ड की फ़ोटो स्टेट, ठीक है, आधार कार्ड की फ़ोटो स्टेट, ये सारी चीज़ आपको इसमें लगानी है, ठीक है, और अपने कॉलेज में जमा कर देना है सत्रह तारीख से पहले। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें, ठीक है। और अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ते रहेगा, खुश रहेगा। धन्यवाद, थैंक यू, नमस्ते, टाटा, बाय।